हेलो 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 दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों बात आज हो रही है कि BPO के अंदर अगर job करना है तो freshers को Interview के दौरान कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी बेसिक से सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन उनका अगर सही सही जवाब नहीं दिया तो आपका Interview फिर आगे भी नहीं बढ़ पाएगा। आगे वाले आने वाले क्वेश्चन हो सकता है कि मुश्किल हो या ज़्यादा प्रिसाइज हो, लेकिन ये बेसिक क्वेश्चन ही अगर आप ठीक तरीके से आंसर नहीं करेंगे तो फिर आगे कुछ नहीं हो पाएगा। तो ये बेसिक क्वेश्चन कौन से हैं जो कि freshers को कई बार पूछे जाते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं। अगर आपको ऐसे ही अलग-अलग प्रोफेशंस के बारे में जानना है, उनके अंदर काम कैसे होता है, उनको Interview के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं, किस प्रोफेशन में कितनी सैलरी मिल सकती है, ये सब कुछ अगर आपको जानना है तो बिल्कुल सही चैनल पर आप आए हुए हैं। साथ ही साथ इसी चैनल के ऊपर आपको ये भी जानने को मिल जाएगा कि आपको अगर किसी बाहर की कंट्री में जाकर के काम करने की इच्छा है तो कौन से कंट्री में जाने के लिए क्या रूल्स हैं, वहाँ के वर्क परमिट कैसे मिलते हैं, वहाँ पर जाकर के कैसे काम किया जाता है, इस सभी के बारे में मैंने वीडियो बना करके रखे हैं, वो भी आपको इसी चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल तो जो नॉर्मली सभी Interview में होता है वो है टेल मी अबाउट योरसेल्फ। तो ये काफ़ी कॉमन सा Interview क्वेश्चन है, वो हर एक पोजीशन के लिए पूछा जाता है। तो बेसिकली इस सवाल में वो ये जानना चाहते हैं जो कि आपके सीवी के अंदर नहीं है, जो आपकी सीवी के अंदर है वो उसे क्लियरली पढ़ सकते हैं। तो कुछ ऐसी बातें बताई हैं आपके बारे में जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, जो कि उस सीवी के अंदर नहीं है। लेकिन फिर भी हमेशा एक बात याद रखें, मैं अपने हर एक Interview वाले वीडियो में ये चीज़ ज़रूर बोलता हूँ, और वो चीज़ ये है कि भले ही आप उस फील्ड से रिलेटेड आंसर नहीं दे रहे हैं, आप आपकी लाइकिंग के बारे में बता रहे हैं, लेकिन आंसर भी ऐसा वहाँ पर थोड़ा सा डिप्लोमेटिक दे जो कि कहीं ना कहीं घूम फिर करके जो है वो उस job के ऊपर आए, कहीं से भी पॉइंट नहीं छोड़ना है। मान लीजिए आपका फेवरेट गेम है फुटबॉल, आप बता रहे हैं कि मुझे फुटबॉल खेलना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो आप उसको इस job के साथ कैसे जोड़ सकते हैं? तो आप कह सकते हैं कि but I think football helps me to perform better in my job. How? Because football also needs so much of concentration and this job also needs so much of concentration. So, uh, to build my concentration, uh, power, I, uh, play football so that I can, uh, improve my concentration power and actual, uh, scenario response techniques. तो इस तरीके से जो है वो आप उसको ढाल सकते हैं, आपके job के अनुसार उसका संबंध जो है वो जोड़ सकते हैं।
तो इसकी वजह से मैं बोलता रहता हूँ कि कोई भी आंसर दे वो आपके job से जुड़ा हुआ होना चाहिए। तो जो भी आप वहाँ पर बोल रहे हैं वो केवल और केवल ये दिमाग में रख करके बोलिए कि ये job मुझे चाहिए, आप वहाँ पर केवल गप्पे मारने के लिए नहीं गए हुए हैं। इसके बाद एक और सवाल जो कि freshers को पूछा ही पूछा जाता है, वो सवाल ये है कि what is BPO, यानी कि BPO है क्या। तो BPO यानी कि business process outsourcing. तो business process outsourcing में क्या है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां कुछ ऐसे business processes होते हैं या काम होते हैं जो कि उनके फैसिलिटी में करना उनको मुमकिन नहीं हो पाता है या उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसकी वजह से ये काम वो लोग आउटसोर्स कर देते हैं, यानी कि दूसरों को उसका जो है वो ठेका दे देते हैं, एक तरीके से आप कह सकते हैं। तो ये काम करने वाली जो कंपनी होती है वो होती है BPO, जो कि एक BPO सेंटर को चलाती है और वहाँ पर अलग-अलग उनके क्लाइंट्स होते हैं। तो कोई कंपनी ये कहती है कि भाई हमें कस्टमर सपोर्ट एग्जीक्यूटिव्स चाहिए जो कि हमारे call centre में, यानी कि हमारा जो नंबर है उसको रिस्पॉन्ड करने के लिए रहें, हमारे कस्टमर्स को अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो उनसे बात करने के लिए हमें एग्जीक्यूटिव्स चाहिए। कुछ कंपनियां ये चाहती हैं कि हमारी तरफ से हमारे जो पोटेंशियल बायर्स हैं उन तक मैसेज पहुंचने चाहिए या उन तक फ़ोन कॉल्स पहुंचने चाहिए, तो ये काम भी आउटसोर्स किया जाता है। इसके अलावा हम कहें कि जो ईमेल के ज़रिए मार्केटिंग की जाती है तो उसके लिए भी BPO को काम दिया जाता है। तो इसका एक सिंपल एंड प्लेन आंसर यही है कि BPO यानी कि business process outsourcing जो काम कंपनियों के अंदर नहीं किए जा सकते हैं या उनको ऐसा लगता है कि बाहर अगर ये काम हम आउटसोर्स करेंगे तो ज़्यादा एफिशिएंटली हो सकेंगे, तो ये काम BPO के अंदर होता है। इसके बाद फिर आपको ये पूछा जाएगा कि आप BPO में ही क्यों काम करना चाहते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि BPO के अंदर अगर स्पेशली कॉलिंग के लिए लोगों को लिया जा रहा है, call centre के तौर पर लिया जा रहा है, तो वो लोग बहुत ही डाइवर्स यहाँ पर एजुकेशनल बैकग्राउंड से आते हैं। तो इसकी वजह से ये ज़रूर पूछा जाता है कि आप BPO में क्यों काम करना चाहते हैं, क्योंकि आपकी पढ़ाई कुछ और हो रखी है। हो सकता है कि कोई साइंस ग्रेजुएट भी वहाँ पर चला जाए, तो ऑब्वियस सी बात है कि उसको पूछा जाएगा कि आप तो साइंस स्ट्रीम के हैं, फिर यहाँ पर क्यों आना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा रिसर्च करके जाना अच्छा रहेगा कि वो इंडस्ट्री आपने क्यों चूज़ की है, वो इंडस्ट्री अभी बूम में है, उसकी ग्रोथ रेट क्या है, आने वाले समय में BPO इंडस्ट्री का यहाँ पर फ्यूचर कैसा रहने वाला है और कैसे आने वाले समय में ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियाँ जो हैं वो BPO को प्रेफर करने वाली है और उसकी वजह से एक बूमिंग इंडस्ट्री में, एक डेवलपिंग इंडस्ट्री का एक आप पार्ट होना चाहते हैं। ये एक सबसे बेहतरीन जवाब आपके लिए बन सकता है। अगला सवाल आपको ये पूछा जा सकता है कि what is inbound and outbound calling. तो इनबाउंड कॉलिंग मतलब जो लोग बाहर से आपको call करते हैं, यानी कि किसी कंपनी की तरफ से आप उनके कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव के तौर पर वहाँ पर बैठ रहे हैं और लोग आपको call कर रहे हैं और आप उनका जवाब दे रहे हैं। तो ये होता है इनबाउंड कॉलिंग। और दूसरा होता है आउटबाउंड कॉलिंग। तो आउटबाउंड कॉलिंग में क्या होता है कि कंपनी की तरफ से एग्जीक्यूटिव आप हैं और आप लोगों को call करते हैं कंपनी के अलग-अलग प्रोडक्ट्स, स्कीम्स और ऑफर्स के बारे में जानकारी देने के लिए। तो ये होता है आउटबाउंड कॉलिंग। अब अगले जो दो सवाल है वो फ्रेशर्स को ज़रूर पूछे जाते हैं और इम्पॉर्टेंट भी है। पहला सवाल ये है कि are you comfortable doing night duty, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि इनके क्लाइंट जो है वो इंटरनेशनल क्लाइंट्स होते हैं और वो अपने टाइम के हिसाब से, अपने टाइम जोन के हिसाब से ऑपरेट करते हैं। तो उनके कस्टमर जो है वो भी वहाँ के टाइम के हिसाब से ही call करते हैं, लेकिन call लगता कहाँ पर है तो India में लगता है, यहाँ की BPO कंपनी में लगता है, क्योंकि उस कंपनी ने वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो किसी BPO कंपनी को दिया हुआ है, उनका ये काम आउटसोर्स किया हुआ है, तो उनके टाइम के हिसाब से आपको काम करना पड़ता है। तो जनरली अगर आपको BPO इंडस्ट्री में काम करना है तो कभी ना कभी आपके करियर में ये पॉइंट आने वाला है कि आपको नाइट ड्यूटी करनी पड़ेगी। तो ऑब्वियसली इसका जो सबसे ज़्यादा डिज़ायरेबल आंसर है वो येस ही है। अगर आप येस कहेंगे तो वो Interview लेने वाला जो आदमी है वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आपकी प्रोफाइल में और आपको हायर करने में इंटरेस्टेड रहेगा, क्योंकि उसको ये पता चलेगा कि ये आदमी फ्लेक्सिबल है, ये नाइट ड्यूटीज़ में भी काम कर सकता है और इसको जो है वो आप किसी भी office में भेज सकते हैं और ये अच्छे तरीके से काम करेगा। दूसरा सवाल ये उठेगा आपको या पूछा जाएगा कि are you willing to relocate, यानी कि आप अभी जहाँ पर हैं वहाँ पर आ, काम न करते हुए हमारे किसी और office में जाकर के काम कर सकते हैं क्या, वहाँ पर रह करके। तो अगेन इसका भी सबसे ज़्यादा डिज़ायरेबल आंसर उस इंटरव्यूअर के लिए येस ही है। लेकिन अगर जेन्युइनली आप वहाँ पर रीलोकेट नहीं कर सकते हैं कुछ फैमिली जिम्मेदारियों की वजह से या कुछ और प्रॉब्लम्स की वजह से, तो आप उसको साफ-साफ कह दीजिएगा। येस, ये डिज़ायरेबल आंसर ज़रूर है, लेकिन अगर आपको वो मुश्किल होने वाला है, लेकिन ऐसे ही प्रेशर में आकर के, job पाने के प्रेशर में आकर के आप उसको येस बोल देंगे तो फिर ये आपके लिए जो है वो प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकता है। आगे चलकर आपको ही तकलीफ होगी और फिर आप अगर बहाने करेंगे तो वो भी आपसे ये कहेंगे कि पहले आपने येस बोला था, अब आप नो बोल रहे हैं, तो ये प्रोफेशनल बिहेवियर नहीं है। तो इसकी वजह से इसके बारे में आप जितना ज़्यादा क्लियर रहें उतना बेहतर रहेगा। इसके बाद फिर सवाल आता है why should we hire you. तो यहाँ पर मेनली जहाँ पर BPO में काम होता है तो वहाँ पर आपका कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा होना चाहिए और साथ ही साथ हम कहें कि जनरल इंट्रापर्सनल स्किल्स जो है वो भी बेहतरीन होने चाहिए, रिटर्न कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छे होने चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं। आपका इंग्लिश स्पीकिंग अच्छा होना चाहिए, जितनी ज़्यादा आपको नेटिव लैंग्वेजेस आएंगी उतना ज़्यादा अच्छा है। तो जब आपसे ये सवाल पूछा जाएगा कि why should we hire you, तो ये सारे पॉइंट्स आप वहाँ पर सामने रख सकते हैं। तो हमेशा BPO या call centre में उनको ऐसे लोग चाहिए जिनको कम से कम ट्रेनिंग में लोग ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी ज्वाइन करके काम कर सकें।
जितना ज़्यादा लंबा समय उनको ट्रेनिंग करने में लगेगा उतना ही वो उनके लिए डेड इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि उस आदमी को ट्रेनिंग करते रहना पड़ेगा, फिर उसके बाद वो काम करने के लिए तैयार होगा और उसके बाद उसका job शुरू होगा। तो इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। अगर आप उनको ये यकीन दिला दें कि भाई मेरे पास इंग्लिश स्पीकिंग भी है, मैं हिंदी भी जानता हूँ और वहाँ की नेटिव लैंग्वेज भी जानता हूँ, मेरे इंटरपर्सनल स्किल्स अच्छे हैं, मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं, मेरे रिटर्न कम्युनिकेशन स्किल्स भी अच्छे हैं, तो आप उनको ये यकीन दिला सकते हैं कि आप एक राइट कैंडिडेट उनके लिए बन सकते हैं। इसके अलावा आप कुछ और आपके क्वालिटीज़ के बारे में भी बता सकते हैं कि कैसे मैं बिल्कुल अटेंशन टू डिटेल देता हूँ, मैं कैसे बिल्कुल काम रह करके काम कर सकता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन में भी मैं बिल्कुल ठंडे दिमाग से सोचता हूँ और बड़े अच्छे तरीके से काम करता हूँ, मैं बिल्कुल ऑर्गेनाइज्ड हूँ मेरे हर एक चीज़ में, जिससे कि उनको ये भी पता लगेगा कि ये आदमी काम करेगा तो बिल्कुल टिप टॉप और ऑर्गेनाइज तरीके से काम करेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि BPO के अंदर ज़रूर अप्रिशिएट की जाती हैं। और फिर आगे आपको जो सवाल आएंगे वो नॉर्मल इंटरव्यूज़ के अंदर जो आते हैं वही आएंगे कि tell me about your greatest strength and weaknesses, tell me something which is not in your CV. तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो तो पूछी जा ही सकती हैं। तो अगर आप नॉर्मल इंटरव्यू के सवाल देखना चाहते हैं जो कि बहुत ज़्यादा कॉमनली पूछे जाते हैं, जो कि किसी स्पेसिफिक फील्ड से रिलेटेड नहीं है, तो उसके लिए भी अलग से वीडियो बन रखा है, आप मेरे चैनल के ऊपर जा कर के उसको देख सकते हैं, या हो सकता है कि ऊपर आई बटन में भी मैं लिंक छोड़ दूंगा। इसके बाद आपको ये भी सवाल पूछा जाएगा कि what are your salary expectations. तो इसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ यही है कि इंटरव्यू जाने से पहले आप यहाँ पर कहीं पर भी, यहाँ पर बहुत सारी साइट्स हैं जैसे कि ग्लास डोर है या बाकी भी बहुत सारी साइट्स हैं जिनके ऊपर लिस्ट किए जाते हैं कि कौन से सेक्टर में एवरेज सैलरीज कितनी होती है। तो आप अगर एक फ्रेशर हैं तो आपको कितनी रेंज में सैलरी मिलने वाली है, आप अगर एक्सपीरियंस हैं तो आपकी जो करंट सैलरी है उससे 20 या 30% ज़्यादा सैलरी आप मांग सकते हैं। तो ये भी आप रिसर्च करके जाएंगे तो ये आंसर करना आपको ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो दोस्तों ये कुछ सवाल हैं जो कि BPO इंटरव्यू के दौरान फ्रेशर्स लोगों को ज़रूर पूछे जा सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। खैर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो पसंद ज़रूर आया ही होगा, तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। ये वीडियो बनाने में हम बहुत मेहनत करते हैं, तो ज़रूर लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए।